Hey guys, welcome to the Medical Affairs. My name is Anuj Rajput. हमको बहुत सी कंफ्यूजन रहती है कि atrial septal defect में साइनोसिस क्यों नहीं होता है और जो ब्लड है वो हमेशा लेफ्ट से राइट में ही क्यों जाता है और राइट का ही हाइपरट्रॉफी क्यों होता है राइट वेंट्रिकल का। तो ये सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो, अ, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बगल की घंटी जरूर दबा देना ताकि आपको फर्दर फ्यूचर अपडेट्स मिलती रहें। ओके दोस्तों, atrial septal defect का कॉन्सेप्ट समझने के लिए आपका सर्कुलेशन क्लियर होना चाहिए। तो हमारी बॉडी में, अ, सर्कुलेशन जो पाई जाती है उसमें एक पल्मोनरी सर्कुलेशन है, एक सिस्टमिक सर्कुलेशन है और एक सर्कुलेशन और है जो कि आपके हार्ट वॉल को ऑक्सीजन सप्लाई करती है। कमेंट बॉक्स में बताइए उस सर्कुलेशन का नाम क्या होता है। तो पल्मोनरी सर्कुलेशन जो है वो आपका पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू चलता है, लंग्स में जाता है और लंग्स में होता है ब्लड ऑक्सीजनेटेड और यहाँ पर ऑक्सीजन ऐड होती है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड फिर पल्मोनरी वेन्स के थ्रू कहाँ जाता है, लेफ्ट एट्रियम में। तो ये हो गई आपकी पल्मोनरी सर्कुलेशन। सिस्टमिक सर्कुलेशन में आपकी लेफ्ट वेंट्रिकल से एओर्टा चलता है, एओर्टा से जाता है ब्लड आर्टरीज में। हाँ, अब देखिए यहाँ पे जो ब्लड आया था पल्मोनरी वेन से ऑक्सीजनेटेड था, यहाँ से ब्लड इसमें जाएगा ऑक्सीजनेटेड रहेगा, फिर एओर्टा में ऑक्सीजनेटेड रहेगा, फिर आर्टरीज में, फिर आर्टरियोल्स में, फिर कैपिलरीज में। अब कैपिलरीज से होता है हमारी बॉडी टिश्यू में ब्लड ट्रांसफर और वहां से जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है वो कैपिलरीज से वेन्यूल्स में भेज दिया जाता है। यहां से फिर ब्लड जाता है सुपीरियर इंफीरियर वेना केवा में और फिर यहां से आपका जो ब्लड है वो राइट एट्रियम में अगेन चला जाता है। तो ये होता है हमारा सिस्टमिक सर्कुलेशन। अब I hope आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा और आपने वीडियो को लाइक जरूर कर दिया होगा। अब देखो atrial septal defect में क्या होता है, ठीक है, ये septum होता है। तो ये septum यहां से ग्रो करता है और यहां से ग्रो करता है और जाके फ्यूज हो जाता है आफ्टर बर्थ। लेकिन अगर ये फ्यूजन नहीं होता है तो उसको हम कहते हैं atrial septal defect. उसमें क्या होता है, या तो होल आपका यहाँ पे प्रेजेंट होगा या मिड में होगा या फिर यहाँ लोअर में भी प्रेजेंट हो सकता है, बट नॉर्मली इसको क्या होता है, फ्यूज कर जाना चाहिए, ठीक है। अब ये आपका है राइट एट्रियम और ये है आपका लेफ्ट एट्रियम। अब ब्लड जो है वो मूव करता है कहां से कहां, लेफ्ट साइड से राइट साइड में, बिकॉज यहाँ पे क्या प्रेजेंट है, होल प्रेजेंट है। तो यहां से ब्लड जाएगा राइट एट्रियम में और यहां पे क्यों जाएगा, पहला क्वेश्चन। तो पहले ये इसलिए जाएगा बिकॉज जो हमारा लेफ्ट साइड होता है यहाँ पे जो प्रेशर होता है वो हाई होता है और हमेशा blood high pressure to low pressure move करता है। इस वजह से लेफ्ट एट्रियम से राइट एट्रियम में ब्लड इस होल के थ्रू चला जाएगा। अब राइट एट्रियम का प्रेशर बढ़ेगा तो राइट एट्रियम, एट्रियम जो है वो अपना प्रेशर कहाँ जनरेट कर देगा, राइट वेंट्रिकल में। अब राइट वेंट्रिकल में प्रेशर बढ़ेगा, काफी टाइम तक जब इसमें बढ़ा रहेगा तो इसमें हमें हाइपरट्रॉफी देखने को मिलेगी। साथ ही ये अपना जो प्रेशर है वो कहाँ पे शिफ्ट करेगा, पल्मोनरी आर्टरीज में, ठीक है। तो इसकी वजह से हमें यहाँ पे पल्मोनरी कंजेशन भी देखने को मिलेगा, या जिसको हम दूसरे नाम से पल्मोनरी हाइपरटेंशन भी कहते हैं। तो इस वजह से हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा। और जो डिफेक्ट होगा वो हमारा यहाँ पे हाइपरट्रॉफी होगी राइट वेंट्रिकल की, इसका साइज इंक्रीज हो जाएगा। अब क्वेश्चन आता है कि इसमें साइनोसिस क्यों नहीं होता है। गाइस देखिए, आपका जो सर्कुलेशन मैंने जो एक्सप्लेन किया था अभी, तो यहाँ पे ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड दोनों मिल जाते हैं और यहाँ का प्रेशर जब इंक्रीज होता है तो ये प्रेशर यहाँ आ जाता है। अब देखिए यहाँ पे कुछ ब्लड जो है वो ऑक्सीजनेटेड इधर भी चला गया, बट बाकी का जो ब्लड है वो अपना नॉर्मल प्रोसीजर में कंटिन्यू रहेगा। बाकी का जो ब्लड है वो आपका लेफ्ट एट्रियम से ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा और एओर्टा के थ्रू पूरी बॉडी में सिस्टमिक सर्कुलेशन के थ्रू जाता रहेगा। तो यहाँ पे हमें बॉडी पार्ट्स में साइनोसिस देखने को नहीं मिलेगा। ओके, सो ये था कॉन्सेप्ट साइनोसिस क्यों नहीं होता है और ब्लड जो मतलब हाइपरट्रॉफी होती है वो राइट वेंट्रिकल की ही क्यों होती है। अगर आपका जो डिफेक्ट है वो मिडल में, मतलब ये होल आपका मिडल में प्रेजेंट है, ठीक है, और बाकी का सब जुड़ा हुआ है, तो इसको हम बोलेंगे ओस्टियम सेकेंडम। मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं। और अगर आपका ये जो होल है ये बॉटम में प्रेजेंट है यहां पर, तो इसको हम क्या बोलेंगे, ओस्टियम प्राइमम। लेकिन अगर ये आपका होल जो है वो टॉप में प्रेजेंट है, जहां पे, कहां पे, इस जगह पे, तो इसको हम क्या बोलेंगे, साइनस वेनसस। तो इस बेस पे हमने इसकी क्लासिफिकेशन कर दी है। ओके गाइस, अगर हम बात करें साइन एंड सिम्टम की, तो जो ओस्टियम सेकेंडम होता है और साइनस वेनसस होता है, ये मोस्टली एसिम्टोमेटिक रहते हैं, ठीक है, और रेयरली इसमें सी एच एफ देखने को मिलेगा, मतलब कार्डियक हार्ट फेलियर देखने को मिलेगा। और कब, जब थर्ड या फोर्थ डिकेड लाइफ में इंसान पहुंच जाएगा जिसको ये डिफेक्ट बचपन से है। एक्सरसाइज टॉलरेंस डिक्रीज हो जाएगी, मतलब पर्सन जो होगा वो एक्सरसाइज नहीं कर पाएगा बिकॉज ऑक्सीजन की डिमांड बहुत ज़्यादा हो जाती है उसमें और वो उतनी फुलफिल नहीं हो पाएगी, और डिस्निया देखने को मिलेगा which is very common. Then आते हैं डायग्नोस्टिक इवेल्युएशन पे। यहाँ पे हम कार्डियक एग्जामिनेशन करेंगे, उसमें हमें मर्मर साउंड सुनाई देगा। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम में हम देख सकते हैं कि राइट वेंट्रिकल जो है वो ओवरलोड हो जाएगा, उसमें वॉल्यूम उसका ओवरलोड हो जाएगा। चेस्ट रेडियोग्राफ में हम देख सकते हैं कि हमारा हार्ट जो होगा वो एनलार्ज हो जाएगा बिकॉज ऑफ हाइपरट्रॉफी। कार्डियोग्राम में हम देख सकते हैं कि लोकेशन क्या है उस डिफेक्ट की और साइज ऑफ एट्रियल डिफेक्ट कितना है, तो ये हमें इकोकार्डियोग्राम से पता लग जाएगा। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय बाय।